संसदीय दल के नेता Upendra Kushwaha इस वक्त हमारे साथ है। सर, ये बताइए कि आज लोग bihar से Delhi जा रहे हैं, आप Delhi से bihar आ रहे हैं।
नहीं, अभी तो हम आए हवाई जहाज में, लगभग भरा हुआ था, सारी सीटें भरी हुई थी, तो Delhi से आने वालों की संख्या तो थी ही। ऐसा कहना कि लोग यहाँ से वहाँ जा रहे हैं, वहाँ से यहाँ नहीं आ रहे हैं, ऐसा नहीं है। आने वाले आ रहे हैं, जाने वाले जा रहे हैं।
सर, अभी तक जो खबर आ रही है उसके अनुसार जदयू को एक पद दिया जा रहा है, तो क्या पार्टी संतुष्ट हो जाएगी एक पद से? क्योंकि दो हज़ार उन्नीस में एक पद दिया जा रहा था तो नीतीश कुमार ने इनकार कर दिया।
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी ने बता दिया है साफ साफ, इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं है। मंत्रिपरिषद से संबंधित कोई भी निर्णय लेने के लिए पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री रामचंद्र सिंह जी अधिकृत हैं, उनको ही अधिकार पार्टी ने दिया है। तो कोई भी सवाल इस तरह का आप उनसे पूछिए, कोई भी निर्णय लेना होगा तो रामचंद्र बाबू ही बता पाएंगे।
लेकिन सर, आप संसदीय दल के नेता हैं तो आप बता सकते हैं ना कि जो भागीदारी है पार्टी की उसके हिसाब से हिस्सेदारी होनी चाहिए।
नहीं, क्या होना चाहिए, आप छः बजे तक इंतजार कीजिए, इन तमाम सवालों का जवाब आपको मिल जाएगा।
सर, अगर ये तय माना जा रहा है कि आर सी पी केंद्र में अब मंत्री बनेंगे तो राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने के लिए Upendra Kushwaha तैयार हैं?
अब राष्ट्रीय अध्यक्ष की बात कहाँ से आ गई? अभी अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष का कोई चुनाव नहीं होना है, अभी दल में क्या है नहीं है इसकी कोई बात ही नहीं है, बिल्कुल प्रासंगिक सवाल यह नहीं है। अभी तो केंद्रीय मंत्रिपरिषद से संदर्भ में सवाल है, उसके बारे में आप चर्चा कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष पार्टी का कहाँ सवाल उठता है?
लेकिन वो अगर केंद्र में मंत्री बनेंगे तो राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद छोड़ेंगे, तो ऐसे में अगर ऐसा होता है तो Upendra Kushwaha तैयार हैं?
देखिए, अगर मगर पर कोई सवाल नहीं होता है। और फिर हम कहेंगे कि राष्ट्रीय अध्यक्ष पार्टी का बनने के लिए हम थोड़े आए हैं पार्टी में, पार्टी को मजबूत करने के लिए आए, जिस भूमिका में हैं जिस हम मजबूत करते रहेंगे। बाकी राष्ट्रीय अध्यक्ष का अभी कहीं से कोई प्रश्न ही नहीं उठता है कि कौन व्यक्ति हो कौन ना हो।
सर, राष्ट्रीय अध्यक्ष बनकर भी आप पार्टी को मजबूत कर सकते हैं।
राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने नहीं बनने का कोई सवाल अभी है ही नहीं। पार्टी अभी दूसरे काम में लगी हुई है, केंद्रीय मंत्रिपरिषद के विस्तार में क्या होना है नहीं होना है सब लोग उधर लगा हुआ है, तो अभी राष्ट्रीय अध्यक्ष का सवाल कहाँ से आ गया?
एक पद मिलना पार्टी के साथ इंसाफ है?
अभी कैसे भाई, छह बजे तक आप देखिए कि क्या होता है, उसके बाद सवाल पूछिएगा ना।
तो हमारे साथ है Upendra Kushwaha, इनका साफ कहना है कि आपको छः बजे तक इंतजार करना पड़ेगा। सबसे बड़ी बात है कि अब तक जो खबरें आ रही है उसके अनुसार जदयू को मात्र एक पद मिल रहा है और ऐसे में सवाल यह उठता है कि क्या दो हज़ार उन्नीस में जदयू ने एक पद को इनकार कर दिया था, लेकिन अब वो यानी अब जदयू एक पद को स्वीकार क्यों कर रहा है। कैमरामैन इसी के साथ सौरभ कुमार, Patna, News twenty four.